बच्चे ना इसमें डर जाते हैं और वहीं पर बच्चे आधे क्वेश्चन को गलत कर देते हैं। यहाँ पर आपको एक अननोन क्वांटिटी दी जाएगी जिसकी वैल्यू हम आपसे बोलेंगे कि आप उसको निकाल के दिखाओ। दोनों एक्सप्रेशन की वैल्यू इक्वल होगी, इसको हम क्या बोलते हैं? इक्वेशन। सर y के साथ तो कोई भी नंबर नहीं है, तो y का कोएफिशिएंट क्या होगा? वेरिएबल का जो हाईएस्ट पावर है वो क्या होगा सर? वन होगा। अगर मल्टीप्लीकेशन इक्वल टू के इस साइड जाएगा तो बन जाएगा डिवाइड, और डिवाइड इक्वल टू के इस साइड आएगा तो बन जाएगा क्या? मल्टीप्लाई। ये क्या बोल रहा है? X की वैल्यू माइनस थ्री रखो। मैंने बोला क्या बात है, सही में रख दे, लो भैया रख दिया। हेलो डियर लर्नर्स, क्या हाल चाल भाई, कैसे है सब? मेरा नाम प्रियांशु शुक्ला, आ गया हूं आप सभी के सामने Rapid Revision का दूसरा चैप्टर लेके, जहां पर हम इन नेक्स्ट 20 मिनट्स कंप्लीट करेंगे एक बहुत ही आसान सा चैप्टर जिसका नाम है linear equation in one variable. बच्चे ना इसमें डर जाते हैं और वहीं पर बच्चे आधे क्वेश्चन को गलत कर देते हैं। भैया ये चैप्टर ना बहुत ईजी है, बहुत ईजी है, डरना नहीं है, बड़े आराम से समझेंगे। 20 मिनट है, आपको लगेगा समय कम है, लेकिन भरपूर समय है यार। ऐसा मैंने पहले भी पढ़ाया है और मतलब आपको ये चैप्टर हमने पहले भी पढ़ाया है, तो आप डेफिनेटली ना इसको बड़े आसानी से समझ जाओगे। तो यहां पर आपको क्या करना है, आपकी दाल बन चुकी है, यहां पर हम हैं जिसमें तड़का लगा रहे हैं ताकि आपने जो पढ़ाई किया है उसका एक लेवल अप आप जा सको और एग्जाम में अच्छे स्कोर कर सको। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि क्या-क्या पढ़ेंगे आज के इस क्लास में। तो सबसे पहले हम कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स देखेंगे। सर एक्सप्रेशन वर्सेस इक्वेशन जानेंगे, linear equation in one variable जो चैप्टर का नाम है उसको हम समझेंगे कि सर इसमें होता क्या-क्या है, और इसके बाद most important solution for linear equation, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन यहीं से आते हैं कि लीनियर इक्वेशन तो आपने समझ लिया, उसको सोल्यूशन उसको फाइंड कैसे करोगे, उसका आंसर कैसे निकालोगे। Most important and easiest part, easiest part आपका यही है। तो तैयार हो, पेन और पेपर निकाल लो, क्योंकि जो क्वेश्चन हम करेंगे वो आपको भी वहां पर करना है, ठीक है। और हाँ, क्लास के एंड में आपको मिलेंगे कुछ होमवर्क्स जिसका आपको सोल्यूशन देना है कमेंट सेक्शन में, और कम्युनिटी पोस्ट में भी आपको कुछ क्वेश्चंस मिलेंगे, उसका जवाब भी आपको देना है। इससे क्या पता चलेगा कि क्या आपको टॉपिक सही में समझ में आया कि नहीं आया। तो भैया शुरू करते हैं फटाफट बिना किसी देरी के। सबसे पहले जानेंगे सर एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन क्या होता है। सबसे पहले जानेंगे एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन क्या होता है। देखो algebraic expression is made up of, algebraic expression बना होता है सर वेरिएबल से। किससे बना होता है सर? वेरिएबल से। उसके बाद वो बना होता है सर कांस्टेंट से, उसके बाद बना होता है वो कोएफिशिएंट से, और उसके बाद बना होता है वो अरिथमेटिक ऑपरेशन से। सर क्या बना है, किससे बना है सर, ये क्या है वेरिएबल, कांस्टेंट क्या है, काहे टेंशन लेते हो, बताएंगे ना, रुक जाओ। लो भैया पहले यही जान लो कि वेरिएबल, कांस्टेंट और कोएफिशिएंट क्या होता है। तो सर आपने पहले ये क्यों नहीं बताया, वो क्यों बताया? अरे भैया मैं आपको पहले ये बता रहा हूं कि एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन होता क्या है। एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन ये सारे चीजों से बना होता है। अब ये सारी चीजें जानेंगे और उसके बाद वापस आएंगे और एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन को समझेंगे, ठीक है सर, आ जाओ।
सर वेरिएबल, वेरिएबल क्या होता है? वेरिएबल पहली बात तो हमेशा याद रखना, वेरिएबल की वैल्यू हमेशा हम लीनियर इक्वेशन में फाइंड करते हैं। वेरिएबल मतलब जिसकी वैल्यू हमेशा चेंज होगी। एक क्वेश्चन में कहीं आप देखोगे कि x की वैल्यू, एक क्वेश्चन में कहीं आप देखोगे कि x की वैल्यू 7 आई है और कहीं पर आप देखोगे कि x की वैल्यू 8 आई है, तो x की कोई फिक्स वैल्यू नहीं है। यहां पर आपको एक अननोन क्वांटिटी दी जाएगी जिसकी वैल्यू हम आपसे बोलेंगे कि आप उसको निकाल के दिखाओ। तो सर क्या होता है वेरिएबल? और वेरिएबल इज एन अल्फाबेट के तरीके से हम उसको डिनोट करते हैं जो रिप्रेजेंट करता है अननोन नंबर, अननोन नंबर को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है सर। उसके बाद आएंगे हम और जानेंगे कांस्टेंट क्या होता है। सर कांस्टेंट, कांस्टेंट मतलब ऐसी चीज जो फिक्स हो। भैया 7 की वैल्यू इंडिया में भी 7 है, इंडिया के बाहर जाओगे भी तो भी 7 है, और इंडिया के छोटे से छोटे देश में भी जाओगे तो भी 7 है। तो भैया कांस्टेंट का मतलब क्या होता है? कांस्टेंट का मतलब होता है जो वैल्यू हमेशा फिक्स हो, जिसकी वैल्यू कभी चेंज ना हो, जिसकी वैल्यू कभी चेंज ना हो। तो ये आपके जितने भी नंबर्स है ना वो आएंगे इसमें, जितने भी आपके नंबर्स हैं। तो जैसे 7 हो गया, ठीक है, उसके बाद कोई भी नंबर लिख लो, अरे लो भैया ये आपका फेवरेट नंबर है, लो लिख दिया, ये आपका फेवरेट नंबर है, लिख दिया, लो क्या ये आपका फेवरेट नंबर है, ये भी लिख दिया, ठीक है, सब लिख दिया, ठीक है। तो कोई भी नंबर ले लो, ये क्या कहलाएंगे? कांस्टेंट कहलाएंगे। सर उसके बाद कोएफिशिएंट, सर अगला टर्म आता है आपका कोएफिशिएंट। तो कोएफिशिएंट क्या होता है? Coefficient is a numerical factor of a term containing constant and variable. Coefficient क्या है? जब आप वेरिएबल के साथ कुछ कांस्टेंट लगा होता है ना, वो दोनों में उसको हम बोलते हैं कोएफिशिएंट। जैसे फॉर एग्जांपल ये कांस्टेंट मैंने लिखा 7, ठीक है, और यहां से मैंने एक वेरिएबल उठा लिया x, तो ये x का कोएफिशिएंट क्या होगा? 7। What is the coefficient of x? आप बोलोगे 7, ठीक है। अगर मैं लिखता हूं 89y, अगर मैं लिखता हूं 89y, तो सर y का, सर y का जो कोएफिशिएंट होगा वो क्या होगा सर? 89। तो आपसे कैसे क्वेश्चन पूछेंगे sir what is the coefficient of x, तो x के साथ जो कांस्टेंट नंबर चिपका होगा उससे हम बोलेंगे कोएफिशिएंट उस नंबर का, ठीक है। समझ में आया? तो आ जाओ भैया वापस आ जाते हैं हमारे टॉपिक में। ये अब समझ में आया सर क्या क्या होता है? तो ये जो आपको दिख रहा है ना, ये जो आपको दिख रहा है ये क्या है आपका अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन। तो इसमें क्या क्या दिख रहा है सबसे पहले देखते हैं सर। सबसे पहले x और y दिखा, तो ये जो x और y है ये क्या है सर आपके वेरिएबल है। हमको नहीं पता कि सर ये क्या है, इसकी वैल्यू क्या होगी हमें नहीं पता सर, ये अननोन क्वांटिटी है, ठीक है। सर यहां पर जो आपको 5 दिख रहा है ना, ये जो 5 दिख रहा है ये क्या है सर? कोएफिशिएंट। किसका सर, किसका कोएफिशिएंट है सर? x का कोएफिशिएंट, x का कोएफिशिएंट है। सर y का कोएफिशिएंट क्या है बताना जरा, सोचो सोचो सोचो। सर y के साथ तो कोई भी नंबर नहीं है, तो y का कोएफिशिएंट क्या होगा? आप बोलोगे सर 1 होगा, क्योंकि अगर y के साथ कुछ नहीं है मतलब 1 है, 1 है, ठीक है, 1 इंटू वाई है तो y का कोएफिशिएंट 1 होगा। सर इसके आगे अगर मैं प्लस एट लिख दूं, अगर इसके सामने मैं प्लस एट लिख दूं तो ये जो 8 है ना, ये जो एट है ना, ये क्या है सर? कांस्टेंट। भैया एट की वैल्यू कुछ नहीं होने वाली, एट की वैल्यू तो एकदम फिक्स है, एट की वैल्यू तो सर एकदम फिक्स है। सर यहाँ पर आपने देखा, यहाँ पर एक माइनस साइन है, यहाँ पर एक माइनस साइन है और यहाँ पर एक प्लस साइन है। ये दोनों क्या है सर? ये जो माइनस है और ये जो प्लस है, ये क्या है? तो ये है आपके अरिथमेटिक ऑपरेशन। याद रखना mathematics में सिर्फ चार अरिथमेटिक ऑपरेशन होते हैं, वो है एडिशन, सब्ट्रैक्शन, वाह सर सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन। मात्र ये चार अरिथमेटिक ऑपरेशन होते हैं mathematics में, ठीक है। तो आपको अगर ये चारों चीज दिखेंगे तो समझ जाना ये Maths के अरिथमेटिक ऑपरेशंस है। चले आगे बढ़े। चलो सर अब आपने ये जान लिया, सर उसके बाद अब क्या जानेंगे? Expression versus equation. Sir equation क्या होता है, बड़े ध्यान से सुनना। इक्वेशन एक तराजू है, इक्वेशन एक तराजू है जिसके दोनों तरफ एक्सप्रेशन है और दोनों एक्सप्रेशन की वैल्यू इक्वल होगी, दोनों एक्सप्रेशन की वैल्यू इक्वल होगी, इसको हम क्या बोलते हैं? Equation. I am repeating, equation एक तराजू है जिसके दोनों तरफ क्या रखा हुआ है? एक्सप्रेशन, जिसके दोनों तरफ क्या रखा हुआ है? एक्सप्रेशन, और दोनों एक्सप्रेशन की वैल्यू इक्वल होगी। तो सर आप क्या ये कहना चाह रहे हो, क्या मैंने जो बोला अगर मैं उसे लिखना चाहूं तो क्या मैं ऐसे लिख सकता हूं, expression is equal to expression, और सर जब ये हो जाएगा तो इसे हम कहेंगे, इसे हम कहेंगे इक्वेशन, और सर इसे हम कहेंगे इक्वेशन। क्या आप यही कहना चाहते हो? मैंने बोला बिल्कुल यही कहना चाहता हूं। तो सर अगर मैं ये लिख दूं सेवन एक्स प्लस फोर और मैं अगर इसको इक्वल कर दूं फोर एक्स प्लस नाइन के, तो क्या सर इसका मतलब ये है कि ये जो आपने लिखा, ये जो आपने लिखा, क्या ये एक इक्वेशन है? क्या ये एक इक्वेशन है? तो मैं बोलूंगा हाँ जी ये एक इक्वेशन है, ये एक इक्वेशन है। अब जरूरी नहीं कि दोनों तरफ इक्वेशन हो, इक्वल टू आप किसी कांस्टेंट से भी कर सकते हो, ठीक है। एक्सप्रेशन में आपका हो सकता है सिर्फ और सिर्फ कांस्टेंट भी हो, वेरिएबल भी हो, ठीक है। जैसे अगर मैं इसका स्टैंडर्ड फॉर्म लिखूं, चलो हम linear equation का आगे जब पढ़ाएंगे तब समझाएंगे, अभी आप इक्वेशन में समझ लो भैया इक्वल टू का साइन आता है, इक्वल टू का साइन आता है, बस इक्वेशन में आपको क्या देखने को मिलेगा, इक्वल टू का साइन। क्लियर है? यहां तक कोई डाउट भैया एक्सप्रेशन और इक्वेशन में कोई डाउट? सर एक्सप्रेशन तो आपने बता दिया, अब इक्वेशन क्या होता है ये आपने जान लिया, इक्वेशन एक तराजू है। सर अगर इक्वेशन एक साइड में अगर आप कुछ करोगे तो वो दूसरे साइड में भी वो करना पड़ेगा, क्योंकि इक्वेशन को या फिर इक्वेशन में आपको तराजू को बराबर रखना है। क्लियर है सर? आगे बढ़े, जाने क्या है sir linear equation in one variable. ये हमारा चैप्टर का नाम है ना, यही हम जानेंगे, यही हम समझेंगे, ठीक है। तो linear equation in one variable, तो सर कितने वेरिएबल है? सर कितने वेरिएबल है? सिर्फ एक ही वेरिएबल है, फर्स्ट चीज। सर सेकंड इक्वेशन है, मतलब इक्वल टू का भी साइन दिखेगा। सर यहां पर एक वर्ड है लीनियर। सर लीनियर का मतलब है, लीनियर का मतलब है हाईएस्ट, हाईएस्ट पावर।
of variable, variable का जो हाईएस्ट पावर है वो क्या होगा सर? वन होगा। वो क्या होगा सर? वन होगा। इसका मतलब क्या, ये जो अगर आपको x देखने को मिल रहा है उसकी जो हाईएस्ट पावर रहेगी वो क्या रहेगी? वन रहेगी। ये होता है लीनियर का मतलब। अगर यहीं पर मैं x स्क्वायर कर दूं तो सर ये क्या लीनियर होगा? क्या ये लीनियर होगा? आप बोलोगे नहीं होगा। क्यों? क्योंकि सर linear इक्वेशन में हाईएस्ट पावर, हाईएस्ट डिग्री क्या रहेगी? वन रहेगी। सर अगर मैं y to the power four लिख दूं तो क्या ये लीनियर होगा? तो आप बोलोगे सर लीनियर नहीं होगा। तो अगर मैं सब चीज को एक साथ बोलूं कि linear equation in one variable, तो अगर मैं उसका एक एग्जांपल लिखता हूं seven x plus four equal to zero, अगर मैं ऐसे लिखता हूं seven x plus four is equal to zero, तो ये क्या कहलाएगा आपका linear equation in one variable. इसका मतलब क्या है, यहां पर सेवन आपका कोएफिशिएंट हो जाएगा x का, यहां पर फोर आपका क्या हो जाएगा, फोर आपका कांस्टेंट, प्लस आपका क्या कहलाएगा, प्लस आपका कहलाएगा अरिथमेटिक ऑपरेशन, इक्वल टू आपका इक्वेशन के लिए है और इक्वल टू जीरो। ठीक है, तो ये होता है आपका क्या, ये होता है आपका linear equation in one variable. अगर मैं इसका स्टैंडर्ड फॉर्म की बात करूं, कोई भी स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना चाहो तो a x plus b equal to zero, ये होता है linear equation in one variable का स्टैंडर्ड फॉर्म, जो मैंने ऊपर लिखा सेम चीज यहां पर आपके सामने मैंने लिख दी। ठीक है, तो ये होता है आपका linear equation in one variable. तो अब सर यहां पर ये x की क्या वैल्यू है सर, x की कोई ना कोई वैल्यू होगी ना, ये अननोन है, इसको हमें जानना है, तो उसके लिए हमें जरूरी है, हमें सोल्यूशन निकालना है लीनियर इक्वेशन का, हमें सोल्यूशन निकालना है लीनियर इक्वेशन का। तो कैसे निकालेंगे सर? सोल्यूशन के लिए ना एक चीज आपको याद रखना है, मेथड, वो है ट्रांसपोज मेथड। कौन सा मेथड है? ट्रांसपोज मेथड। उसमें क्या होता है, इक्वल टू का एक साइन अगर प्लस है तो अगर वो इक्वल टू के उस साइड जाएगा तो वो बन जाएगा माइनस, और सेम चीज रिवर्स भी है, माइनस अगर इक्वल टू के इस साइड आएगा तो वो बन जाएगा प्लस, माइनस अगर इक्वल टू के इस साइड आएगा तो बन जाएगा प्लस, माइनस इधर रहेगा इधर आएगा तो बन जाएगा प्लस, प्लस इधर रहेगा इधर बन जाएगा तो माइनस। ये कैसा होता है, क्यों होता है, एक छोटा सा एग्जांपल लूंगा और समझाऊंगा। देखो sir, five x plus three equal to zero, ठीक है। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, मैंने बोला मुझे प्लस थ्री यहां नहीं चाहिए, मुझे इक्वल टू के उस साइड चाहिए, तो मैं क्या करूंगा, मैं क्या करूंगा, यहां से प्लस थ्री हटाऊंगा, मैं यहां से प्लस थ्री हटाऊंगा। कैसे हटा सकता हूं सर? माइनस थ्री करके, माइनस थ्री करके। सर आप तो बोल रहे थे तराजू है, तराजू के एक तरफ और दूसरी तरफ इक्वल होना चाहिए। हाँ भैया, तो अगर आप तराजू के एक तरफ माइनस थ्री रख रहे हो तो तराजू के दूसरे तरफ भी आपको माइनस थ्री रखना पड़ेगा। तो यहां पर आप क्या रखोगे, जीरो माइनस थ्री, क्लियर है, जीरो माइनस थ्री। इसको सॉल्व करो, five x is equal to minus three. देखो क्या आ गया सर, यहां पर जो प्लस था इक्वल टू के उस साइड गया तो क्या बन गया, इक्वल टू के उस साइड गया तो क्या बन गया, माइनस बन गया। लो सर, और होता क्यों है वो रीजन मैंने यहाँ पर आपको बता दिया। तो अगर आपको कहीं पर कोई बोले कि सर ऐसा क्यों होता है तो बता देना सर इसीलिए होता है। सर प्लस इधर गया तो माइनस, माइनस इधर गया तो प्लस। सिमिलरली अगर मल्टीप्लीकेशन इक्वल टू के इस साइड जाएगा तो बन जाएगा डिवाइड, और डिवाइड मल्टीप्लीकेशन के इक्वल टू के इस साइड आएगा तो बन जाएगा क्या, मल्टीप्लाई। ठीक है, क्या होता है, बस रिवर्स हो जाता है। जो अगर प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस, मल्टीप्लाई है तो डिवाइड, डिवाइड है तो मल्टीप्लाई। ठीक है, जैसे for example seven x is equal to three. ठीक है सर, यहाँ पर ना सेवन किसमें है, सेवन किसमें है सर, सेवन है मल्टीप्लाई में। सर अब मुझे यहाँ से सेवन को हटाना है तो मैं क्या करूँगा, डिवाइड बाय सेवन करूँगा ताकि ये कट जाए, सेवन से सेवन कट जाए और यहाँ पर x अकेला बच जाए। तो सर तराजू के एक तरफ आप डिवाइड बाय सेवन कर रहे हो तो काम बनेगा क्या, नहीं बनेगा। डिवाइड के दोनों तरफ आपको वही करना पड़ेगा, डिवाइड बाय सेवन। आंसर क्या आया sir, x is equal to three by seven. यहां देखो सर, यहां देखो क्या था, seven x is equal to three था, इधर गया तो डिवाइड में हो गया। ये हम डायरेक्ट समझ रहे हैं, ये चीज आप डायरेक्ट समझ रहे हो। ठीक है, इसके ऊपर बहुत सारे जब क्वेश्चन करोगे तो बहुत आसानी समझ में आएगा। ये इस चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है जिसके मदद से आप कोई भी क्वेश्चन आप इस चैप्टर का कर सकते हो। ठीक है, ये तरीका है, ये होता क्यों है ये मैंने आपको समझा दिया। ठीक है, चलो कुछ क्वेश्चन करते हैं और देखते हैं कि क्या आएगा। ठीक है, यहां पर है five x is equal to nine, यहां पर लिख देते हैं five x minus nine equal to minus three x plus nineteen. ठीक है सर, हमें क्या करना है, हमें x की वैल्यू निकालना है। सॉल्व का मतलब है अननोन नंबर की क्वांटिटी की वैल्यू निकालना है, हमें अननोन नंबर की वैल्यू निकालना है। तो सर अननोन क्या है, x है। सर x यहां पर भी है, यहां पर भी है। सर दोनों अलग अलग हैं, क्यों रखे हो सर, दोनों तो दोस्त हैं, अलग अलग क्यों है, एक साथ ले आओ सर। तो ये क्या हो जाएगा, फाइव एक्स। मेरी बात ध्यान से सुनना, माइनस थ्री एक्स है, इक्वल टू के उस साइड है, इधर आएगा तो क्या होगा, प्लस थ्री एक्स। ठीक है, अब मेरी बात ध्यान से सुनो, यहां पर माइनस नाइन है, इक्वल टू के उस साइड जाएगा तो क्या होगा, प्लस नाइन, इक्वल टू के उस साइड जाएगा तो प्लस नाइन होगा। ठीक है सर, ये क्या हो गया, एट एक्स, और सर ये क्या हो गया, twenty eight. Sir nineteen plus nine कितना होगा, ट्वेंटी एट। अब मुझे बताओ, आपको x की वैल्यू चाहिए तो एट क्या कर रहा है इसके साथ में, एट क्या कर रहा है, एट को हटाओ, x की वैल्यू चाहिए तो x को अकेला लेके आओ। X को अकेला कैसे लाओगे, तो सर x है, यहां पर एट मल्टीप्लाई में है, उधर जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा, उधर जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा। तो सर एट यहां से हटाओ और आपकी वैल्यू आ गई क्या, कि x is equal to twenty eight by eight, x is equal to twenty eight by eight, ये आपकी वैल्यू आपके सामने आ गई। क्लियर है, समझ में आया, समझ में आया, समझ में आया होगा। ठीक है, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे और जानेंगे क्या है। Verify that if क्या वेरीफाई करना है? वेरीफाई करना है मतलब L H S is equal to R H S, तराजू के दोनों तरफ बराबर है क्या, हमें ये वेरीफाई करना है। ये वेरीफाई करने को बोल रहा है ना, तो हमें ये पता करना है कि तराजू के इस तरफ और तराजू के इस तरफ बराबर है, ये जानना है। ठीक है, आ जाओ। क्या x is equal to minus three, क्या x is equal to minus three इसका सोल्यूशन है? क्या x is equal to minus three इसका सोल्यूशन है? सोल्यूशन होगा तो L H S is equal to R H S आना चाहिए। अगर सोल्यूशन है तो तराजू के दोनों तरफ बराबर होना चाहिए। तो आ जाओ सर करके देखते हैं। सर टेन, ये क्या बोल रहा है, x की वैल्यू माइनस थ्री रखो। मैंने बोला क्या बात है, सही में रख दे, लो भैया रख दिया, plus seven. Sir thirteen minus five into minus three, कोई दिक्कत? मैंने क्या किया, x के जगह माइनस थ्री रख दिया। ठीक है सर, टेन इंटू थ्री थर्टी होता है और सर माइनस थ्री है तो माइनस थर्टी होगा, कोई दिक्कत? आगे बढ़े सर, यहां पर plus seven, sir thirteen minus five three जा फिफ्टीन, सर माइनस थ्री था तो माइनस फिफ्टीन, क्या होगा सर माइनस फिफ्टीन। अब इसको सॉल्व करो sir, minus thirty plus seven minus twenty three होता है इक्वल टू, हम देखते हैं क्या इक्वल होगा sir, thirteen plus fifteen, sir minus minus plus होता है तो थर्टीन प्लस फिफ्टीन, तो minus twenty three is equal to twenty eight. क्या ये इक्वल है सर? मैंने तो कभी ऐसा नहीं पढ़ा, मैंने जितना आपने mathematics के करियर में देखा है ये दोनों तो कभी इक्वल नहीं होते। आप लोग बताओ इक्वल होते हैं क्या? आप लोग अगर बोलोगे इक्वल होते हैं <laughs> तो भैया सॉरी नहीं होते यार, इक्वल इक्वल ही नहीं होते भैया, ये इक्वल हो ही नहीं सकते, इक्वल हो ही नहीं सकते। तो आप क्या बोलोगे, x is equal to minus three solution नहीं है, is not a solution, is not a solution. अगर सोल्यूशन होते तो तराजू के दोनों तरफ बराबर होते ना सर, अगर सोल्यूशन होते तो तराजू के दोनों तरफ तो बराबर होते, है ही नहीं, एक तरफ माइनस ट्वेंटी थ्री एक तरफ ट्वेंटी एट है, कैसे चलेगा काम? ऐसे काम चलेगा? ऐसे काम नहीं चलेगा। ठीक है, चलो सर नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, आ जाओ। अब हमको क्या करना है, इसको सॉल्व करना है। सर सॉल्व करने का मतलब क्या होता है कि आपको x की वैल्यू निकालना है। तो क्वेश्चन है five x by three plus two by five equal to one. आपको क्या करना है, आपको यहां पर x को अकेला लेके आना है, x की वैल्यू निकालनी है तो x को आपको अकेला लेके आना पड़ेगा। ठीक है सर, आगे बढ़े, five x by three. Sir ये अकेले लाना है तो ये टू बाय फाइव मेरे को नहीं चाहिए, यहाँ पर नहीं चाहिए, इक्वल टू के उस साइड भेज दो सर, इक्वल टू के उस साइड भेज दो। तो वन सर प्लस है तो वहां जाएगा तो माइनस हो जाएगा, क्यों होगा जानते हो ना, जानते हो ना क्यों होगा, हमने किया है। ठीक है, क्यों होता है sir, five x by three. Sir यहां पर ना इसको अगर मुझे सॉल्व करना है, अगर मैं चाहूं कि मैं चाहूं कि इसको मैं सॉल्व करूं तो सर यहां पर भी मुझे कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। नीचे वन है सर, यहां फाइव है, यहां वन है सर, लाइक फ्रैक्शन बनाना पड़ेगा तो यहां मल्टीप्लाई बाय फाइव करूंगा सर, यहां बस मल्टीप्लाई बाय फाइव थोड़ा ना करूंगा, ऊपर भी करूंगा, तो क्या आएगा answer, five by five minus two by five. Sir answer क्या आ रहा है, five x by three Equal to five minus two, क्योंकि लाइक फ्रैक्शन है तो five minus two three by five. Sir answer आ गया आपका, आ गया, इतना सा है? अरे नहीं भैया, एक्स को अकेला लेके आना है सर, तो फाइव एक्स है, five x is equal to, sir three यहाँ डिवाइड में है, इक्वल टू के उस साइड जाएगा तो मल्टीप्लाई में आएगा, मल्टीप्लाई में ले आओ सर, मल्टीप्लाई में ले आओ सर, मल्टीप्लाई में जाएगा तो क्या आंसर आएगा सर, मल्टीप्लाई में जाएगा तो मल्टीप्लाई बाय थ्री हो जाएगा सर, मल्टीप्लाई बाय थ्री हो जाएगा, ठीक है बिल्कुल सर। उसके बाद ये यहाँ पर जो है, ये यहाँ पर जो है मल्टीप्लाई में है, इक्वल टू के इस साइड आएगा, इक्वल टू के इस साइड आएगा तो डिवाइड में जाएगा, और डिवाइड क्या है सर, डिवाइड में तो ये है, डिवाइड में तो ये है, तो यहाँ पर ले दो, ये डिवाइड में लिख दो, डिवाइड में लिख दो मल्टीप्लाई बाय फाइव करके, क्योंकि डिवाइड में है, डिवाइड में ही लिख रहे हैं, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई sir, nine by twenty five. Sir x की वैल्यू क्या आ गई, नाइन बाय ट्वेंटी फाइव। यहाँ समझ में तो आया होगा कि नाइन बाय ट्वेंटी फाइव क्यों आया, करके देखना नाइन बाय ट्वेंटी फाइव आपका भी आएगा, ठीक है सर। अब आगे बढ़ते हैं और आपको देते हैं कुछ होमवर्क। साइड हो जा रहा हूं, सिर्फ दो होमवर्क दे रहा हूं, इसका जवाब आपको देना है कमेंट सेक्शन में। इससे मुझे समझ में आएगा, आपको समझ में आएगा कि क्या आपको ये समझ में आया है। अगर आपको ये समझ में आया है दैट मीन्स आपका Rapid Revision का जो सिलसिला चल रहा है काम का चल रहा है, वरना कोई मतलब है अगर आप इसको सॉल्व ही नहीं कर पा रहे हो। क्वेश्चन अच्छा है, क्वेश्चन अच्छा है तो इसको सॉल्व करो। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा और इसको सॉल्व करके कमेंट सेक्शन में बताना कि क्लास कैसी थी और आपको यह भी बताना है कि ये क्या इसका जवाब होगा, ठीक है। तो थैंक यू सो मच। मैं प्रियांशु शुक्ला साइनिंग ऑफ, टाटा।